वेलकम फ्रेंड, नमस्कार। मैं Dr. Pradeep Kumar आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। भाइयों, काफ़ी बच्चों को पीलिया हो जाता है, लेकिन उनके माता-पिता को यह पता नहीं होता है कि बच्चों में पीलिया के हो जाने पर क्या लक्षण आते हैं, जिसकी वजह से वो सभी लोग अपने बच्चों की वक्त पर सही जांचों को कराकर उनका सही इलाज नहीं करा पाते हैं, जिसकी वजह से बच्चों में लंबे समय तक पीलिया के बने रहने के कारण उस बच्चे को और उनके माता-पिता को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। तो भाइयों, आज मैं आपको बताऊंगा कि बच्चों में पीलिया के हो जाने पर क्या लक्षण आते हैं। तो इस विषय में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो भाइयों, इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। त्वचा और आँखों का पीला हो जाना, गहरे रंग का पेशाब आना, फीके या मिट्टी के रंग जैसा मल आना, पेट में दर्द का होना, तेज बुखार का आना, कपकपी का होना, बिना किसी कारण के वजन का कम हो जाना, मांसपेशियों और जोड़ों में दर्द का होना, भूख का कम हो जाना, शरीर में काफ़ी कमजोरी और थकान का रहना, त्वचा में खुजली का होना, दाईं तरफ पेट में ऊपर की तरफ दर्द का होना और भाइयों उल्टी का आना या जी का मिचलाना। तो भाइयों, बच्चों में पीलिया के हो जाने पर यह सभी लक्षण आते हैं। तो भाइयों, अगर आपके बच्चे को यह लक्षण हैं तो आपको कुछ जांचों को तुरंत ही करा लेना चाहिए, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपको अपने बच्चे का सुबह खाली पेट का एब्डोमेन का अल्ट्रासाउंड करा लेना चाहिए और आपको एल एफ टी प्रोफाइल का ब्लड टेस्ट करा लेना चाहिए। भाइयों, इन जांचों में अगर आपके बच्चे को पीलिया की शिकायत आती है तो आप उस बच्चे को अच्छे डॉक्टर के पास ले जाएं और उसका सही इलाज कराएं। उल्टा सीधा इलाज बिल्कुल भी ना कराएं। भाइयों, अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो भाइयों आप मुझसे कमेंट करें, मैं आपके हर कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। नमस्कार भाई।